नमस्कार मैं शिखाश्रिवास्त और आप देख रहे हैं के भारत नियूज आए नेजर डालते हैं उत्राखंड इस्पेशल बुलेटिन की ओर किसानों का एक ट्रैक्टर रेली है जिसमें हमारे शेत्र से करीब 10,000 से भी ज्यादा ट्रैक्टर लेकर किसान दिल्ली पहुंचेंगे साथ हिंदुस्तान की संस्कृती से जुड़ी विभिन झाक्या भी निकाली जाएगी इस दोरान पूर्विधायक प्रेमानंद महाजन ने अगे केंद्र सरकार द्वारा पारित किये कालियक कानून के खिलाव लगतार शांतीपूर तरीके से धर्ना प्रदरशन किया रहा है लेकिन केंद्र किसानों की मांग मानने को तयार नहीं है इस लिए 26 जन्वरी को किसानों का दिल्ली में इसलिए शेतर के अधिक से अधिक किसान टिर्यक्टर लेकर पहुचेंगे और जिनके पास ट्रेक्टर नहीं है वह अन्य साध्वूं के माध्यम से पहुचेंगे उन्होंने कहा कि 26 जन्वरी को ट्रेक्टर रैली है इसलिए सभी को 23 जन्वरी को यहां से निकलना चाहिए और कहा कि मैं किसान हूँ इसलिए किसान अंदोरन में जितना भी प्रतिभाग कर सकूँ वह मेरा सभाग गया है उदम सिंग नगर जीला एवं सत्र नयाले द्वारा आजपासको एक्ट में एक आरूपी को आजीवन कारावास की सजा सुनाते हुए 50,000 रुपए जुर्मान लगाया गया है बताया जा रहा है कि रुधपूर्थ के चट्दर पुर्णिवासी नरिंज सिंग लेगी द्वारा दिनेश पूर्थ आना शेत्र की रहने वाली एक नावालिक बालिका के साथ दुशकर्म किया गया था जिसके बाद किसी को बताने पर नावालिक को जान से मारने की धमकी भी दी गई थी आरोप है कि नरेंज सिंग कई बार नावालिक से दुशकर्म करता रहा इस दौरान नावालिक गर्भवती हो गई एक दिन नावालिक द्वार अपनी मा को पूरी कहानी बताई गई तब वो पांच माह की दर्भवती हो गई थी जिसके बाद उसके घर में हड़कम मत गया पिर्टा के परिजनों द्वारा 29 सितंबर 2019 को ठाने में तहरीर देकर नयाय की गुहार लगाई गई थी जिसपर तदकाल कारिवाई करते हुए पुलिस ने आरोपी नरेंज सिंग नेगी को गिरफतार कर लिया है और नयाय खिरासत में लेकर जेल भीज दिया है इसके बाद नाबालिक द्वारा एक बच्चे को जन्म दिया गया था जिसके बाद पुलिस द्वारा आरोपी नरेंद्र सिंग और नवजाद बच्चे को DNA टेस्ट कराया गया था जिसमें DNA रिपोर्ट में बच्चा आरोपी नरेंद्र सिंग नेगी का ही पाया गया मामला कोट में ट्रायर पर चला जिसमें जिला शास की अधिवक्ता विकास गुपता द्वारा पूरे मामले की पैरिवी करते हुए आठ गवार पेश किये गए जिसमें नरेंद्र सिंग नेगी को दोशी करार देते हुए आज स्पेशल पास्ट को नियाएधीश विजलक्षम बिहान द्वारा आजीवन करावास की सज़ा सुनाने के साथ ही पचास हजार रुपे का जुर्माना भी लगाए गया है उत्राकन के शहरी विकास मंत्री और उधम सिंग नगर जिले के प्रभारी मदन कौशिक ने आज रुधुपुरिस्थित जिला कार्याले में कार्यकरताओं के साथ बैठक की रूद पुरिसित भाजपा कार्याले पहुँचने पर भाजपा कार्यकरताओं ने उनका स्वागत किया जिसके बाद उन्होंने कार्यकरताओं से मुलाकात की आगुमी चुनाओं को देखते हुए मंत्री मदन कौशिक ने कारकर्टाओं से और तेजी से लोगों के बीच काम करने की बात कहीं और भाजपा के नीतिया जनता तब पहुचाने की बात कहीं बैठक में कई कारप्रताओं ने अपनी नाराजगी भी जाहिर की कारकरताओं को अश्वासन देते हुए मदन कौशिक ने कहा कि जल्द ही अधिकारियों के साथ बैठक कर सभी दिक्कतों का हल निकाला जाएगा मदन कौशिक ने बताया कि आगमी चुनाओं को देखते हुए सभी जिले के प्रभारी मंत्रियों को अपने जिलों में प्रवास के लिए कहा गया है और कार्यकर्ताओं की समस्य सुनने की बात भी कही गई थी इसी के चलते वो आज रूद्दुपूर पहुचे थे प्रभारी मंत्री मदन कौशिक ने कहा कि कार्यकर्ता जोश से भरे हुए हैं पहले हम कार्यकर्ताओं से बैठक कर रहे हैं उसके बाद अधिकारियों से और फिर जन प्रतिनिद्यों से बैठक कर लोगों की समस्याओं का निराकरण करेंगे उदम सिंग नगर में शहरी विकास मंत्री की बैठक में उदम सिंग नगर जिले के बिजेपी के आठ विदायकों में से सिफ रूद्दुपूर विधायक ही मौजूद रहें जबकि साथ विदायक बैठक से नदारद रहें रुदुपूर के शिमनगर में खाना बनाते समय सिलंडर में आग लगने से हड़कम मज गया बदा जा रहा है कि तेरवी में आये महमानों के लिए खाना बनाते समय गैस सिलंडर में आग लग गई आग की चपेट में आने से तीन लोग जुलस गये एक की हालत गंभीर होने पर उसे अस्पताल में भर्ती कराया गया है शिमनगर ट्रांजिट क्याम निवासी चंदन की मा विमला की 14 दिन पहले मौथ हो गई थी बीते मंगलवार को मृतिका की तेरवी का भोज रखा गया था बोज में कई रिष्टेदार और परिजन शामिल हुए थे आसपास के लोगों के अनुसार बुद्धवार की देरशाम घर में ठहरे महमानों के लिए एक खाना बनाया जा रहा था इसी दोरान गया सिलंडर में आग धदक गए आग लगते ही चंदन ने सिलंडर को चूले से निकाल कर बाहर फेक दिया आसपास के लोगों ने कड़ी मसकत के बाद आग पर काबू पा लिया है आग की चपेट में आने से चंदन गंभीर रूप से जूलज गया जबकि दो अन्य लोग भी आग वे जूलज गया है आग में चंदन को इलाज के लिए एक निज़ी अस्पिताल में भरती करा गया है ऐसी तमाम कबरों के लिए मारे साथ बने रहे हैं और देखते रहे हैं के भारत लियोष